जैसा कि आप सब जानते हैं कि पूर्व में खालिस्तानी आतंकवादियों से जुड़ी काफी खबरें हम सुनते आ रहे हैं, जिसके चलते पूर्व में काफी हादसे भी रिपोर्ट किए गए थे। ऐसे में BJP के तेजिंदर सिंह तिवाना के द्वारा एक प्रेस नोट में यह बताया गया है कि हाल ही में उनको और उनके परिवार को खालिस्तानी आतंकवादियों द्वारा एक धमकी दी गई है, जिसके चलते हाल ही में उन्होंने mumbai पुलिस को भी इस बारे में सूचित किया है। तो आइए ले चलते हैं और सुनाते हैं इस पर BJP के तेजिंदर सिंह तिवाना की statement और साथ ही जानते हैं कि क्या है उनका इस खालिस्तानी आतंकवादियों द्वारा दी गई जान की धमकी पर कहना।
हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी के नेतृत्व में भारत पूरे विश्व में अपनी धाक जमा रहा है, लेकिन ये बात देश विरोधी ताकतों को बर्दाश्त नहीं हो रही है। आज मुझे व्हाट्सएप पर धमकी भरे मैसेजेस और कॉल्स आए हैं, जिसमें मुझे और मेरे परिवार वालों को जान से मारने की धमकी दी है। ये मैसेजेस किसी संदीप सिंह खालिस्तानी की तरफ से भेजे गए हैं, जो अपने आप को लश्कर ए खालसा का प्रवक्ता बता रहा है। एक मैसेज में इस देश विरोधी हिंदू विरोधी ने भाजपा के नेताओं, आरएसएस के पदाधिकारियों के साथ भारतीय सेना पर भी हमले की धमकी दे दी है। संदीप सिंह जैसे सभी आतंकियों को मेरा कहना है कि कान खोलकर सुन लो, खालसा की स्थापना हिंदुओं के रक्षा के लिए हुई थी, तो आतंकी मंसूबों के लिए खालसा का नाम बदनाम करना बंद करो। मेरे भारतीय जवानों की तरफ आंख उठाकर देखने से पहले चीन की सेना से हाल पूछ लेना, आज भी उनका अंग अंग हमारे जवानों की मार से दुख रहा होगा। मैंने mumbai पुलिस को तुम्हारे षड्यंत्रों की जानकारी दे दी है। रही बात मेरे और मेरे परिवार की, तो मेरे दादाजी ने भारतीय नौसेना में रहकर देश की सेवा की थी। मेरे माता-पिता और मैं जन सेवा में कार्यरत है और पूरी देशभक्ति के साथ अपना कार्य करते रहेंगे। तुम्हारे जैसे देश विरोधियों से निपटना हमें आता है। सवा लाख से एक लड़ाऊ तबे गोविंद सिंह नाम कहाऊ। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।